Indian economy on the eve of independence का पार्ट टू, जिसमें हम industry और फॉरेन ट्रेड वगैरह के बारे में पढ़ेंगे। पिछले चैप्टर में हमने, पिछले पार्ट में हमने agriculture के बारे में पढ़ा था, यानी कृषि के बारे में, हमारी कृषि के क्या कैसी थी और उसके पिछड़ेपन के कारण क्या थे। अब हम पढ़ेंगे इसमें industry यानी उद्योग के बारे में, कैसी हमारी industry थी और कैसे कैसे उसके साथ क्या क्या हुआ। तो ब्रिटिशर्स के टाइम पर मेनली हमारी industry में दो करेक्टरिस्टिक्स या फीचर्स या विशेषता होती थी कि एक तो हमारी जो हस्तकला थी, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं हम हैंडीक्राफ्ट्स, ठीक है। अभी शॉर्ट में बताता हूँ कि हैंडीक्राफ्ट्स जो हस्तकला थी ना, उसका उन्होंने बिल्कुल पतन कर दिया था, बिल्कुल ख़राब कर दिया था। और दूसरा, हमारे देश में कोई मॉडर्न industry नहीं लग रही थी, ठीक है, कोई मॉडर्न industry की कोई ग्रोथ नहीं हो रही थी। ये दो फीचर्स थे। और ये जो हुआ, ये हुआ ब्रिटिशर्स के टैक्स के सिस्टम की वजह से, ब्रिटिशर्स की पॉलिसीज़ की वजह से, ब्रिटिशर्स की डिस्क्रिमिनेटरी यानी जी उसे बोलते हैं विभेद मूलक, मतलब भेदभाव करना। तो जो ब्रिटिशर्स की जो वो होती थी कंपनीज, उनको तो टैक्स फ्री और उनको छूट दी जाती थी, लेकिन जो हमारे देश की industry या हस्तकला होता था उसको वो करा डिस्करेज किया जाता था, हतोत्साहित किया जाता था, उसको मतलब परेशान किया जाता था मेनली, है ना। तो मेनली दो फीचर्स थे, एक तो हमारी हैंडीक्राफ्ट्स का डीके हो गया, पतन हो गया, दूसरा bleak growth of modern industry, यानी आधुनिक जो उद्योग थे उनका निराशाजनक विकास रहा। और हमारी जो हस्तकला था, हस्तकला थी, हाथों की, हाथों से वस्तुएं ज़्यादातर बनती थी, जिन्हें राजा महाराजाओं ने बहुत प्रोटेक्शन दे रखी थी और जिसकी वजह से हमारे देश की ये जो हस्तकला थी ये पूरे विश्व में फेमस थी, प्रसिद्ध थी। और हमारी जो मॉडर्न industry थी उसको कोई ग्रोथ नहीं मिल रही थी। ये दो मेनली फीचर्स थे, इनको एक एक करके हम थोड़ा सा डीपली स्टडी करेंगे। तो जो हमारी हैंडीक्राफ्ट थी यानी जो हमारी हस्तकला थी, वो अंग्रेज़ों के आने से पहले यानी ब्रिटिश शासन से पहले, ब्रिटिश रूल से पहले बहुत ज़्यादा वर्ल्ड में, इंटरनेशनल मार्केट में, विदेशी व्यापार में बहुत ज़्यादा, विदेशी बाज़ार में बहुत ज़्यादा फेमस थी, प्रसिद्ध थी। और उसकी यूनिक जो यूनिकनेस थी, है ना, एक एकदम यूनिक होता था कपड़ा भी मखमल का और बाकी चीज़ें, क्वालिटी प्रोडक्ट्स होते थे, प्रोडक्ट भी एकदम यूनिक होते थे और क्वालिटी वाले होते थे। लेकिन अंग्रेज़ों के आने पर के बाद ये ना इसके हमारी हस्तकला का पतन होता चला गया ब्रिटिश रूल में। और अब धीरे धीरे जैसे ब्रिटिशर्स ने वो करा, वो कैसे हुआ पूरा, उसकी कहानी क्या क्या है, क्यों हुई, उसके पॉइंट्स देखते हैं। तो इसका हमारा पहला पॉइंट है डिस्क्रिमिनेटरी टैरिफ पॉलिसी, विभेद मूलक तटकर नीति। इसका मतलब क्या था, जो ब्रिटिशर्स क्या करते थे, हमारे ऊपर टैरिफ लगाते थे। जैसे जब हमारा जो माल है, हमारा जो माल है वो अगर हमारे देश से, मतलब ये मान लो हमारे देश का नक्शा है, हमारे देश से जब बाहर जाना होता था, अगर हमारे देश के लोग उसे एक्सपोर्ट कर रहे हैं, निर्यात कर रहे हैं, एक्सपोर्ट मतलब निर्यात, तो उस पर टैक्स लगा देते थे। अब एक बताओ, हमारी अगर चीज़ प्रोडक्ट जो है, उत्पाद जो है, अगर टैक्स लगकर महंगा हो जाएगा तो मार्केट में कैसे बिकेगा। दूसरी बात, जब हमारे देश में कोई माल आता था, इंपोर्ट होता था, तो उस पर भी उसको वो जो है ना अपना माल को यहाँ पर सस्ता ले आते थे, यहाँ पर बिकता था। तो ना तो हमारा जो माल था, हस्त, जो हस्तकला थी ना, जो प्रोडक्ट्स थे, मान लो कोई मखमल की चादर है तो यहाँ वो कैसे बिक जाएगी, क्योंकि उन्होंने हमारे ऊपर प्रोडक्शन टैक्स लगा दिया, हमारे जो उत्पाद है उस पर टैक्स लगा दिया, सेल टैक्स लगा दिया उस एक तरह का, ठीक। और अपना जो प्रोडक्ट है उसको जब इंपोर्ट करा इंग्लैंड से, इंग्लैंड में जो मशीन के द्वारा जो प्रोडक्ट्स बनते थे उन्हें यहाँ पर ले आए। तो मेनली उन्होंने दो तरीके से इसको किया। पहला तो हमारी जो कमोडिटीज़ थी, हमारी जो प्रोडक्ट्स थे, हमारे जो जो भी उत्पाद थे, उन पर कर लगाया, टैरिफ पॉलिसी लगाई। टैरिफ बोलते हैं जब कस्टम ड्यूटी जो लगती है ना, जो प्रोडक्ट बाहर बिकता है उस पर देश से बाहर बेचने पे, तो उन प्रोडक्ट्स पे टैक्स लगाया, और जबकि अपने प्रोडक्ट को कोई टैक्स नहीं लगाया। तो एक तरह से उन्होंने भेदभाव किया, डिस्क्रिमिनेशन पॉलिसी अपनाई, और इस तरीके से उन्होंने हमारे प्रोडक्ट को महँगा कर दिया। तो एक पॉइंट आपको याद हो गया। इसके बाद दूसरा पॉइंट है हमारा प्रिंस रूल, राजा बादशाह का शासन। तो जब राजा बादशाह होते थे ना, तो वो जो हैंडीक्राफ्ट्स होते थे, जो हाथ से वस्तुएँ बनाते थे लोग, उनको काफ़ी एक तरह से प्रोटेक्शन मिलती थी। क्यों प्रोटेक्शन मिलती थी? क्योंकि राजा बादशाह, राजा वगैरह ये सब प्रिंस रूल पता क्या करते थे, जो उन्हें यूनिक प्रोडक्ट होता था ना, उन्हें अशरफिया देना, मतलब उनकी कला का बहुत वो करते थे, मतलब प्रेस करते थे, एक तरह से तारीफ़ करते थे। तो एक तरह से जो आर्टिस्ट होता है ना, जो भी वो प्रोडक्ट बनाता था, उसको काफ़ी एक तरह से मोटिवेशन मिलती थी, संतुष्टि मिलती थी, तो वो और ज़्यादा ज़्यादा बनाते थे। इसी तरह हमारे देश की जो हस्तकला थी ना, वो पूरे वर्ल्ड में मशहूर हो गई थी, फेमस हो गई थी। लेकिन जब अंग्रेज़ आए तो उन्होंने हमारी जो हस्तकला थी, हैंडीक्राफ्ट्स को, उनको प्रोटेक्शन देना बंद कर दिया, उनकी प्रेस करना बंद कर दी, उनको सब कुछ भी नहीं दिया, मतलब एक तरह से उसको बिल्कुल ख़त्म कर दिया। तो वो जो लोग बनाते थे उनकी भी वो जो कला थी वो कहीं लुप्त सी हो गई। तो ये एक अलग अगला एक ये एक और कारण था हमारे देश की हस्तकला के पतन होने का। इसमें तीसरा पॉइंट आता है कि कंपटीशन मिला हमारे जो प्रोडक्ट्स थे ना, हमारे जो घरेलू बाज़ार में जो हमारे घरेलू उत्पादकों द्वारा उत्पादित वस्तुएँ थी, उन्हें प्रोडक्ट्स, उनको कंपटीशन मिला मशीन मेड प्रोडक्ट से। क्योंकि अंग्रेज़ क्या करते थे, अपने देश में ले जाते थे कच्चा माल, यहाँ से क्या ले जाते थे, रॉ मटेरियल, है ना, क्योंकि उनके देश में तो रॉ मटेरियल इतना नहीं था, इंडिया में तो रॉ मटेरियल की भरमार थी। तो यहाँ से ले जाते थे अपने देश और वहाँ से उसको मशीन द्वारा मतलब बहुत ही ज़्यादा बल्क में उत्पादन करते थे। उन्हें पता है कि रॉ मटेरियल भी यहाँ से ले गए, अब बेचना कहाँ है, बेचना भी तो यहीं है, मार्केट कहाँ पर है, मार्केट भी तो यहीं थी, पॉपुलेशन भी तो यहीं थी, पॉपुलेशन भी यहाँ थी, और यहाँ पर लोगों को पैसा बहुत था, गोल्ड बहुत था, पैसा बहुत था, बहुत ही मतलब अच्छा जो है होता था यहाँ का। तो वो यहीं पर लाकर अपना मशीन मेड प्रोडक्ट्स ले आते थे। अब उसका कंपटीशन जो हुआ, अब उसका जो कंपटीशन हुआ, उन मशीनी हमारे जो हमारी जो वस्तुएँ थी, प्रोडक्ट्स थे, उनका direct competition machine made product से हो गया। अब जो मशीन से उत्पादन होता था, यह चादर बन रही है, उसमें फिनिशिंग अच्छी ज़्यादा होती थी और वो सस्ता बहुत था। सबसे मेन बात है सस्ता। जैसे आज की डेट में आप चाइना के प्रोडक्ट्स खरीद रहे हो या चाइना के इतने बल्क में उत्पादन हो रहा है, क्योंकि वहाँ पर मतलब एक तरह से बल्क में हो रहा है, एक मतलब फाइन मशीन से हो रहा है, तो इस तरीके से। उस वक्त भी ऐसा ही हुआ कि मशीन मेड प्रोडक्ट्स थे, उन्होंने एकदम कंपटीशन दे दिया। हमारा प्रोडक्ट महँगा था, आठ सौ रुपये की मान लो मिल रही है, और उनका प्रोडक्ट मिल रहा है दो सौ रुपये का, तो उनका ज़्यादा बिकेगा। तो हमारी जो है industry, हमारी जो घरेलू उद्योग थे, स्मॉल स्केल industry बोलते हैं इसे, लघु उद्योग, बिल्कुल ख़त्म कर दिए उन्होंने।
अब देखो इसके पास नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट है कि न्यू डिमांड पैटर्न, नई तरह की मांग। अब जो सूट बूट में आया कन्हैया टाइप है ना, सूट बूट पहनना, अंग्रेज़ों को फॉलो करना, यो यो हनी सिंह टाइप, मतलब एक तरह से उनको फॉलो करते थे कुछ लोग, है ना, पढ़ लिख के थोड़ा सा इंग्लिश विंग्लिश बोलना और जो भी उस तरीके के समझ लो। तो नई तरह की डिमांड का इमर्ज मतलब इमर्जिंग हो रही थी, नए तरह के लोग, नए तरह के कपड़े, तो एक तरह से उनको हम फॉलो करते थे, वेस्टर्नाइजेशन जो भी था वेस्ट। तो हमारे यहाँ जो नई तरह की डिमांड का जन्म हुआ उससे फ़ायदा किसको मिलेगा? हमारे डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स को तो नहीं मिलेगा, क्योंकि वो सामान तो वहाँ बन रहा है इंग्लैंड में, और सस्ता भी है, क्वालिटी भी ज़्यादा बेहतर थी, मतलब एक तरीके से एक हद तक आप कह सकते हो। तो क्वालिटी भी और कॉस्ट भी कम और नई तरह की डिमांड का इमरजेंस हुआ। तो इस तरीके से हमारे देश में जो है जो ब्रिटिशर्स का प्रोडक्ट्स वो ज़्यादा बिकने लगे, हमारे घरेलू प्रोडक्ट्स यानी घरेलू उत्पाद, घरेलू वस्तुएँ, उनकी मांग एक तरह से कम हो गई। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है रेल। देखो रेलवे का जो स्टार्ट हुआ था हमारे देश में, उससे भी बहुत इम्पैक्ट पड़ा। जब अट्ठारह सौ तिरपन में लगभग हमारे यहाँ रेलवे स्टार्ट हुई तो उससे ब्रिटिशर्स को बहुत फ़ायदा, ब्रिटिशर्स को प्रोडक्ट को दूर से दूर इलाकों में पहुँचाने में मदद मिली। क्योंकि मान लो पहले क्या होता था, जो सिटीज़ होती थी ना वो कनेक्टेड नहीं होती थी। मान लो दिल्ली, बॉम्बे, कोलकाता और ये आपका मद्रास वगैरह, केरल, एक दूसरे बहुत कनेक्टेड तरीके से नहीं थे, रोड्स तो इतने अच्छे थे नहीं। तो अगर दूर दूर तक माल पहुंचाना है, माल को बेचना है, तो अगर आपका ट्रांसपोर्टेशन अच्छा हो जाता है तो माल बेचना आसान हो जाएगा। एक तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट घट जाएगी और दूर से दूर जो बाज़ार हैं, जो दूर से दूर जो सामान बिकना है वो बड़ा आसान हो जाएगा। तो अंग्रेज़ों ने यही दिमाग लगाया, तो उन्होंने ट्रेन स्टार्ट की, रेलवे स्टार्ट की, उससे उनका जो प्रोडक्ट्स था दूर से दूर बिकना चालू हुआ और उनको बहुत ज़्यादा उनके जो प्रोडक्ट्स की एक बड़े मार्केट एक तरह से बढ़ गई। तो हमने मेनली देख लिया कि हमारी जो हैंडीक्राफ्ट है उसका पतन के क्या कारण थे। एक तो डिस्क्रिमिनेटरी टैरिफ पॉलिसी यानी विभेद मूलक तटकर नीति और प्रिंस रूल के ख़त्म होने का कारण ये था, और competition from made machine made products, मशीनी उत्पादित वस्तुओं से प्रतियोगिता, न्यू डिमांड पैटर्न अपने देश में मर्ज हुई और रेलवे का प्रारंभ हुआ। तो उस कारण इन पांचों कारणों की वजह से हमारे जो हैंडीक्राफ्ट से हस्तकला थी या लघु उद्योग कह लो, वो ख़त्म से हो गए एक तरह से। देखो इसके बाद आ जाता है bleak growth of modern industry, यानी हमारा जो आधुनिक उद्योग था उसका निराशाजनक विकास था। ऐसा क्यों था? तो इसके कुछ कारण थे और क्या हो रहा था एक्चुअल में। तो हो ये रहा था कि जो हमारा जो industry थी उसकी प्रोग्रेस बहुत स्लो थी और बहुत कम एफर्ट्स लगाए जा रहे थे ब्रिटिशर्स द्वारा या जो भी उस वक्त शासन कर रहे थे, जो भी कंपनी कर रही थी, उसके बाद ब्रिटेन के लोग वो कर रहे था। अब उसके बाद समय कुछ इंडस्ट्रीज़ लगी भी, जैसे क्लोथ मिल लगी, आयरन की कंपनी वो लगी, आयरन स्टील industry लगी, शुगर industry लगी, सीमेंट industry लगी, पेपर industry लगी और 1907 में टाटा आयरन स्टील कॉरपोरेशन ये कंपनी भी लगी। लेकिन ये जो कंपनीज भी लगी ये इसी वजह से नहीं लगी कि ब्रिटिशर्स ने कुछ किया। ये एक्चुअल में लगी इसलिए क्योंकि जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ था, है ना, तो उसमें ब्रिटिश गवर्नमेंट या ब्रिटिशर्स एक तरह से कुछ ज़्यादा इन्वॉल्व हो गए थे, तो उनकी industry भी इससे इम्पैक्ट पड़ा था, जिस वजह से इंडियन इंडियन जो वो थे इंडस्ट्रियलिस्ट थे, पूंजीपति थे, उन्हें एक तरह से मौका मिल गया और इस तरीके से हमारे देश में जो है कुछ इंडस्ट्रीज़ लगाने का, कुछ इंडस्ट्रीज़ स्टैब्लिश करने का मौका मिला। तो आपने देख लिया कि हमारे देश में भी जो है कुछ इंडस्ट्रीज स्टैब्लिश हुई, लेकिन उनकी ग्रोथ इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं थी, ठीक है। और एक और पॉइंट था इसमें, एक और इसमें पॉइंट है कि कैपिटल गुड industry नहीं लग रही थी, जो इंडस्ट्रीज़ लग भी रही थी वो भी एक तरह से केवल उत्पाद बनाती थी, प्रोडक्ट बनाती, लेकिन किसी भी देश की ग्रोथ में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं कैपिटल गुड industry, यानी मशीनें कितनी बन रही है, औजार कितने बन रहे हैं, टूल्स कितने बन रहे हैं। अब आज की डेट में भी आप देख सकते हो कि हमें जो मशीनें ख़रीदनी होती हैं कहाँ से ख़रीदनी होती हैं, विदेशों से। हमें औजार ख़रीदने होते हैं कहाँ से, विदेशों से। हमें फाइटर जेट्स से लेके ज़्यादातर, मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि यहाँ पर नहीं होती, यहाँ पर भी होती है, लेकिन मोस्टली हमें कहाँ से ख़रीदनी पड़ती है, विदेशों से। तो उस वक्त भी यही था कि पूंजीगत वस्तुएँ यानी कैपिटल गुड्स industry, पूंजीगत का मतलब कैपिटल, कैपिटल गुड्स industry हमारे देश में नहीं थी, और जो इंडस्ट्रीज़ थी भी वो भी प्रोडक्ट्स वगैरह वस्तुएँ छोटी मोटी बनाती थी, कोई ऐसा नहीं था कि उसको बड़े बड़े जो है मशीनें वगैरह हम बना रहे हैं खुद ही, है ना, वो बहुत ज़रूरी होती है किसी भी देश की ग्रोथ के लिए। जैसे आज की डेट में जो जितने भी फ्रांस हैं, इंग्लैंड है या फिर रशिया है, अमेरिका है, तो ये बड़ी बड़ी कंट्रीज़ क्या करती हैं, मेनली उन्हीं पर उन्हीं पर फोकस होता है इनका, मशीनें बनाना, बड़े औजार बनाना, ज़्यादातर चीज़ें, टूल्स बनाना, नई नई वो बनाना, ठीक है। और देखो ऐसा होता क्यों है कि जो कैपिटल गुड industry इतनी कम लगती थी या आज की डेट में भी, क्योंकि इसमें ना बहुत ज़्यादा कैपिटल की इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत होती है और हाई इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत होती है, ठीक है। और देखो ब्रिटिशर्स ऐसा क्यों करते कि वो हमारे देश में इतनी ज़्यादा जो है कैपिटल गुड industry लगाते, क्योंकि उनको तो अपना भी तो माल बेचना था यहाँ लाकर, अपना भी तो प्रोडक्ट सेल करना था। तो उन्होंने क्या करा, अपने काम के लिए रेलवे, जो रेलवे ना, वो रेलवे को स्टार्ट किया उन्होंने, है ना, कम्युनिकेशन के लिए डाक पत्र क्या स्टार्ट किया, और अपना जो है ना पोर्ट्स वोर्ट्स बनाए, बंदरगाह बनाए। वो अपने लिए काम कर रहे थे एक तरीके से, वो अपनी मार्केट बढ़ाना चाह रहे थे। वो ये नहीं देख रहे थे कि यहाँ की industry यहाँ वालों को ज़्यादा जो है ज़्यादा पावर दे दी जाए या यहाँ वालों को ज़्यादा डेवलप कर दिया जाए, ऐसा नहीं।